हलो फ्रेंट्स मिले ना में दिवेश और आप देख रहे हो चैनल एक्स्प्लेंट तो अभी मैं modern business organization की answer provide करवाने वालूं तो भाई अपना code match कर लेना करने से पहले modern business organization तो इसके सबसे पहले हम करवाएंगे question number first का answer question number first आपको दिखरा होगा इसमें यहां पर लिखाया comment also explain the difference between business professional employment तो तीनों में difference बताने बस तो अब चलते हैं इसके answer की तरफ हाफ फ्रेंट्स तो question number first के answer पर आ गए तो first आपको यहां से उतारना है what is business ठीक है तो यह business की definition है पूर profession की मैं आपको देरे देरे दिखा रहा हूं आप इसको उतार लो और वीडियो को like करना और चैनल को subscribe करने जाना बहुत मुश्किल से आपके answer ढूंड रहे हैं आपके help कर रहे हैं तो प्लीज एक subscribe तो करी देना चैनल को यह difference बताना तीनों में तो यहां पर इस तरह से आप difference बनाके लिख सकते हूं मैं आपको दिखा रहा हूं पूरा यह इसके कुछ basic से आपको यह basic जरूरतार नहीं याद रखना ठीक है तीन होगे कि यह आपका पूरा first answer हो जाएगा फिर और वीडियो को लाइक करके चैनल को subscribe करते हो जाना भाई बिल्कुल भी मत भूलना ठीक है तो यह आपका answer जो है वो यहाँ पर खतम हो जाता है first answer यहाँ पर खतम हो जाता है चलते है next answer की तरफ हाँ फ्रेंट तो मैं करवाने वाला हो आपको question number second का answer आपको दिख रहागा what is serval benefits and barriers effective of delegation authority or discolation और यहाँ पर लिखा सफसफ explain the main difference between delegation and decentralization of authority अप चलते है answer पे हाँ फ्रेंट तो difference between delegation and decentralization देखो यह रहाँ आपको यहाँ से पहले पूरी definition उतार लेनी है यहाँ से यहाँ तक पूरी definition उतारो जब यह आप उतार लगे तो इसके बाद फिर आपको यह उतारना है और वीडियो को बनाने में वाई थोड़ा time लग गया क्योंकि यहाँ पर ढूंड रहेते answer तो आप प्लीज चैनल को subscribe कर लेना नेक्स टाइम थोड़ा जल्दी answer लाने की कोशिश करेंगे और आप चैनल को subscribe करके bell icon दबा के own कर लेना यह इसके difference है आपको basic के हिसाब से उतार यह यहां तक आपको उतारना है पहले फिर उसके बाद आपको रुग जाना है और फिर उसके बाद आपको यह सब लिखना है यहाँ पर जैसे की process यह इसके points है यह difference है points के अंदर ही है मगर needs अगर आपके page भरा नहीं है आपको थोड़ी जगा लगती है आपको पास है तो आ प्रेंट्रोल कि एंड अथोरिटी यह अथोरिटी का यह स्कोप और बस यहां पर आपका जो अंसर है पूरा खतम हो जाएगा सेकेंड भी अब चलते हैं next answer की तरफ हाँ फ्रेंट्स तो अब हम चलते हैं question number third answer की तरफ do you have the private company or public company जो है उनके बीच में compression बताना है और फिर उ डालना है यहां से नहीं तक अलिए आप उतार लो और अब फिर उसके बाद यह private company आपको लिखने है और फिर आप अब आईगा पबलिक कंपनी का यह आपको लिखना है फिर यह पबलिक कंपनी का यह यह लिखना है यह key difference है इनके और वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब करते हो जाना वाई प्लीज क्योंकि वीडियो के अंसर डूनने में काफी ज्यादा मेनत रगरी है आप लोगों के लिए डून के ला रहे है बस यह यह पर खत्म है कि आपको यह नीचे वाला नहीं लिखना है सिर्फ यहां तक आपको लिखना है फिर यहां पर आपको रूज जाना है हाँ फ्रेंट तो उसके बाद आपको कुछ disadvantages लिखने हैं आपको यह लिखना है और यहां पर आपको रुख जाना है इस जेगा पर इससे पहले ही रुखना है आपको और यहां पर से कुछ disadvantages मैं दिखार हूँ यह रहे यहां से यहां तक यह देख लो तो यह answer जो है आपका इतना ही रहेगा इससे बड़ा नहीं है तो चलते है next answer की तरफ हाँ friends तो अब हम last answer provide करवाने वाले है यह है fifth answer what is difference between credit card and smart card debit card ठीक है और यहां पर नीचे लिखा है which payment is better than credit card and debit card तो चलते है answer की तरफ हाँ friends तो यह इसका answer है यहां से आप देख लो difference between debit and credit card तो पहले आपको यह लिख रहे है फिर उसके बाद आपको यह लिख रहे है what is debit card what is credit card और यह इसका difference है मैं दोनों आपको दिखा रहा हूँ ठीक है यह इसका last answer है वीडियो को लाइक करना चैनल को subscribe करना और बैल आइकन को जरूर प्रैस कर लेना ताकि नोटिफिकेशन ओन कर लेना तो यह यहां पर आपको आकर रुख जाना है इस जेगा पर और फिर आपको यह लिखना है smart card का यहां से यह आप smart card का लिखोगे ठीक है यहां से लिखना है यह यह यहां तक आपको लिखना है फिर रुख जाना है और फ्रेंट तो उसके बाद आपको फिर यहां से यह लिखना है पर आपको यह लिखना है पुरा और यह आपको यहां तक लिखना है फिर आपके सारे आंसर कंप्लीट हो जाएंगे तो वीडियो को लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना मिलते हैं नेक्ट वीडियो में